यहां के जो प्रत्याशी हैं, उनमें से एक प्रत्याशी ने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी की विचारदारा जो है उससे जुड़ जाओ ठीक है, अच्छी बात है, ये विचारदारा क्या है? ये कौन सी विचारदारा है जिससे हम चाहते हैं कि आप जुड़े इसके बारे में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारी जो विचार धारा है उसकी नीव स्वतंतरता के संग्राम में डली जिसमें आप सब के पुर्खों ने भाग लिया क्योंकि स्वतंतरता का संग्राम जो था वो सिर्फ नेताओं ने वो आजादी की लड़ाई नहीं लड़ी वो पूरी जनता ने लड़ी आपके जो दादा पर दादा है नाना नानिया है वो भी इसमें उन्होंने भाग लिया और वो भी लड़े इस देश की आजादी के लिए और उनकी विचारधारा क्या थी? सत्य, मतलब सचाई होनी चाहिए, समाजिक जीवन में, राजनीतिक जीवन में, देश के जीवन में, जनता के जीवन में, सत्य की जगे होनी चाहिए, कोई नेता आपके सामने आकर कुछ जूट बोलके चले गया, हमारी विचारधारा के कि ये गलत है किसी नेता ने ऐसी घोशना कर दी जो पूरा नहीं करना चाहता लेकिन कर दी कि भाई चुनावा रहा है ये हमारी विचारधारा के खिलाफ है किसी दो भाईयों को लड़ा दिया या धर्म के अधार पर जाती के अधार पर लड़ा दिया जनता को और उसमें से र है भाड में ये हमारी विचारधारा के एक दम खिलाफ है हम चाहते हैं कि सब एक जुठों कि सब एक साथ आगे बढ़ें कि लड़ाई फूट हम समझते हैं देखिए कि लड़ाई फूट पहलाने से नुकसान किसका होता है आज तक आप बता दो मुझे कहीं लड़ाई हुई क कहीं दंगा फसाद हुआ और किसी नेता का नुकसान हुआ बता दो कोई बता सकता है कोई ऐसा कभी ऐसा कोई हादसा हुआ जिससे नेता का नुकसान हुआ नहीं होता बेहनों और भाईयों लड़ाईयों से जगड़ों से धर्म के आधार पर जातिक की आधार पर जब नुकसान होता है जो सबसे खरीम उसका सबसे जादा नुकसान तो ये लड़ाई जगड़ा करना हमारे विचार धर्द्र थारा के खिलाफ है बड़ी बात क्या है हमारे विचार धारा में जो गांदी जी ने कही थी घानदी जन्दी जी ने कहा था कि गाउ को मजबूत बनाओ गाउ को सशक्त बनाओ जनता का जो पैसा है जो जनता की संपत्ती है वो वापिस जनता की जेव में डालो सबसे बड़ा जो हमारी विचारधारा की जो सबसे बड़ी चीज़ है वह यही है कि ये देश जनता का है इस देश को जनता ने आजाद किया इस देश को जनता ने बनाया किसान की महनत ने मेरी बेहनों की महनत ने मजदूरों की महनत ने छोटे छोटे उद्योग पतियों की महनत ने नौजवानों की महनत ने जो हमारी सेना के जवान हैं, जो सरहत पर खड़े होते हैं, इनकी श्रद्धा और इनकी महनत से ये देश बनाया गया, इसलिए हमारी विचारधारा सबसे पहले ये कहती है, कि देश में जनता सर्वो परी है, कोई नेता जनता से बड़ा नहीं है, कोई ऐसा नेता नहीं है जो सर्वग्यानी है जिसके हाथों में सारी सत्ता केंद्रित हो हमारी विचारधारा कहती है कि देश में सबसे जादा शक्ती सबसे जादा सत्ता और देश की संपत्ती तीनों देश की जनता के हाथों में होनी चाहिए तो ये हमारे पार्टी की विचारधारा है किसी की बात कर रहे हैं